आज हम चना दाल और तरोई से बहुती टेस्टी सबजी बना का तैयार करेंगे ये सबजी खाने में बहुती टेस्टी और हमारे सरीर के लिए बहुती हैल्दी भी है और इसको हम बहुती आसान तरीके से बना का तैयार करेंगे तो अगर आपको यह रेस्पी पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक करें शेयर करें और मेरे चनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो फिर चलिए चना दाल और तरोई की सब्ची बनाना शुरू करते हैं पहले हम लेंगे आदा केजी तरोई हमने यहाँ पर एकदम फ्रेस तरोई लिए तो सबसे पहले हम तरोई के आगे और पीछे के हिस्से को थोड़ा सा कट कर देंगे अब हम तरोई को चील लेंगे तरोई के बारे में आयुटवेद में बताया गया है कि तरोई आसानी से बच जाती है यह हमारे सरीर के लिए बहुती फायदे मंद होती है तरोई खाने से हमारी भूपी बढ़ती है साथी यह हमारे हाट के लिए भी बहुती फायदे मंद होती है छिलने के बाद हम इनको दो से तीन बार पानी से अच्छे से दुल लेंगे सारी तरुई को हम इस तरीके से गट कर लेंगे अब हमने यहाँ पह लिए आदा कटूरी चना दाल जिसको हमने एक घंटे पहले पानी में भिगो दिया था और इसको 2-3 भार पानी से अच्छे से दुल लिया है अब हम इस चना दाल को एक पैन में सिफ्ट करेंगे लग से पका लेने से हमारी सब्जी जल्दी बन का तयार हो जाएगी तो इदर जब ताल हमारी पक रही है तब तक हम एक कढ़ाई में दो टेबिली स्पून ओयल लेंगे और जब हमारा अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसमें डालेंगे आदा छोटी चम्मत जीरा साथ हम इ यहां लेसन को अच्छे से भूनना है यानि इसको कच्छा नहीं रखना है तो लेसन हमारा भून गया है मैं इसको पास से दिखाती हूँ तो आप देख सकते हैं कि लेसन को हमने कितने अच्छे से भून लिया है अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा साइज का प्याज जिस तो फूदा सा कम ही ढ़ल अब इसम मसालों को लगाता हुए, अच्छे से भूल लेंगे हम इनको तब-थक, भूनेंगे जब तक ये अच्छे से ऑयलन ना छोड़ दे तो मसालों ने ऑफोला कर दिया है अब इस स्टेज पर हम इसमें एड़ करेंगे एक चूटी चम्मज कस्मीरी लालमेच इसको डालने से सबजी का कलर बहुत ही अच्छा आता है और यह ज़्यादा तीखी भी नहीं होती है तो इसको भी डालकर हम मसालों को अच्छे से चला लेंगे तो आप देख सकते हैं कि मस सूखी खड़ी लालमेच तो कुछी मिन्टों में हम देखेंगे कि टमाटर भी हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो गए है जब टमाटर हमारे बढ़िया से सॉफ्ट हो जाए तब हम इसमें एड़ करेंगे अपने कटी हुई तरोई तरोई को मसालों में मिक्स करते हुए से दो बाद चला देंगे ताकि तली में सब्जी हमारी चले ना तो लोगवग साथ से आच मिनट हो गया है अब हम सब्जी को चेक करेंगे तो तरोई हमारी लगवग सेवेंटी टू एटी परसंट तक पक चुकी है तो इदर हमारी चना दाल भी अच्छे से वो गई है तो यह तरोई हम इसे इस तरीके से फोड़े तो यह अच्छे से मैस हो जाए यानि हम इसे फोड़ने में जय्दा और फिर से हम इसको ढग देंगे और पकने देंगे, तो लखबख साथ से 8 मिनट हो गए है, अब हम अपनी सब्जी को चेक करेंगे, तो हमारी सब्जी एक दम पकर तयार है और लास्ट में हम इसमें एट करेंगे, 1.4 चोटी चमबच आम्चूर पाउडर, साथी हम इसमें करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो पर मिलते एक नई रैस्पी के साथ बाई